नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Unlock 6.0 के तहत झारखंड में स्कूल कॉलेज के साथ कोचिंग सेंटर खुलेंगे। अनलॉक के तहत झारखंड में सरकार ने शैक्षणिक संस्थानों को खोलने के साथ साथ अंतर्राज्यीय बस सेवा के संचालन की छूट दी है। शुक्रवार को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में ये निर्णय लिए गए। बता दें, सरकार ने कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों को स्कूल में आने की अनुमति दी है। कोचिंग संस्थानों के संचालन की भी अनुमति दी गई है, लेकिन यह अनुमति 18 वर्ष से अधिक के छात्रों के लिए होगी। इसके अलावा स्नातक और स्नातकोत्तर के अंतिम वर्ष के छात्रों के लिए भी कॉलेजों में कक्षाओं का संचालन हो सकेगा। बता दें, अधिक चार घंटे की पढ़ाई होगी और दोपहर बारह बजे तक ही इन शिक्षण संस्थानों को बंद कर लेना होगा। झारखंड में 4 अगस्त तक भारी बारिश। बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बने रहने के कारण झारखंड में बारिश हो रही है। बता दें, सुबह से ही राजधानी रांची में रिमझिम बारिश हो रही है। वैज्ञानिकों के अनुसार 4 अगस्त तक रुक रुक कर बारिश हो सकती है। बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बने रहने के कारण इसका व्यापक असर बांग्लादेश, बंगाल, झारखंड और बिहार में पड़ रहा है। इससे आकाश में बादल छाए रहेंगे और अगले तीन से चार दिनों तक हल्के और मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। Unlock 6.0 के महत्वपूर्ण बातें। सभी जिलों में रात आठ बजे तक दुकानें खुल सकेंगी, वहीं रेस्तरां और बार रात दस बजे तक खुले रह सकेंगे। सभी सरकारी और निजी कार्यालय सौ प्रतिशत मानव संसाधन के साथ खुल सकेंगे। शनिवार की शाम आठ बजे से सोमवार की सुबह छः बजे तक सभी दुकानें बंद रहेंगी। सिनेमा हॉल, बार, मल्टीप्लेक्स, रेस्तरां पचास प्रतिशत क्षमता के साथ खुल सकेंगे। शैक्षणिक संस्थानों में विद्यार्थियों और शिक्षकों का समय समय पर कोविड टेस्ट किया जाएगा। आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे। प्रलाभकों के घर पर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। खुली जगह पर सौ व्यक्ति से अधिक के जुटने पर प्रतिबंध रहेगा। बंद जगह पर पचास प्रतिशत क्षमता अथवा सौ व्यक्ति जो कम हो से अधिक के एकत्रित होने पर प्रतिबंध रहेंगे। धार्मिक स्थल श्रद्धालुओं के लिए बंद रहेंगे। जुलूस पर रोक जारी रहेगा। राज्य सरकार और भारत सरकार की संस्थाओं द्वारा आयोजित परीक्षा कराई जाएगी। कॉलेज में यूजी एवं पीजी की फाइनल ईयर की परीक्षा की अनुमति दी गई है। मेला और प्रदर्शन पर रोक जारी रहेगा। स्विमिंग पूल बंद रहेंगे। दूसरे राज्य से झारखंड आने के लिए या झारखंड से बाहर जाने के लिए ई पास आवश्यक नहीं होगा। सार्वजनिक स्थान पर मास्क पहनना और सामाजिक दूरी बनाए रखना अनिवार्य होगा। JAC board 12th के परिणाम घोषित। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से बारहवीं के परिणाम घोषित कर दिए गए हैं। बता दें, झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने परिणाम जारी किए। बता दें कि तीनों संकायों का रिजल्ट जारी किया गया। साइंस में छियासी पॉइंट आठ नौ प्रतिशत, कला में नब्बे पॉइंट सात एक प्रतिशत तथा वाणिज्य में नब्बे पॉइंट तीन तीन प्रतिशत छात्र सफल रहे हैं।
झारखंड में भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त। रांची समेत पूरे झारखंड में देर रात से जोरदार बारिश हो रही है। इसके कारण राज्य भर में जहां नदी नाले उफना गए, वहीं कई इलाकों में जल जमाव हो गया है। नदियों में उफान के कारण कई पुल पुलियों के ऊपर से पानी बह रहा है। इसके कारण कई इलाकों में सड़क यातायात पूरी तरह बाधित हो गया है। वहीं रेल ट्रैक पर पानी चढ़ने से कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। कुछ ट्रेनों का रूट बदलकर चलाया जा रहा है। गढ़वा में एक साथ उन्नीस संक्रमित मिले। झारखंड में कोरोना संक्रमितों की संख्या में धीरे धीरे बढ़ोतरी हो रही है। बता दें, शुक्रवार को राज्य में छप्पन नए मरीज की पहचान हुई है, जिसमें से गढ़वा में उन्नीस लोग संक्रमित पाए गए हैं। बता दें, गढ़वा जिले के रमना प्रखंड के हारादाग खुर्द गांव कोरोना का हॉटस्पॉट बन गया है। यहां पर कोरोना विस्फोट हुआ है। मुख्यमंत्री ने परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों को दी बधाई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जैक और सीबीएसई के बारहवीं की परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले सभी बच्चों, उनके अभिभावकों और शिक्षकों को हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई दी है। उल्लेखनीय है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से शुक्रवार को इंटरमीडिएट का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो और जैक के अध्यक्ष अरविंद प्रसाद सिंह ने इंटरमीडिएट का रिजल्ट जारी किया है। झारखंड में ब्लैक फंगस के कुल एक सौ बासठ मरीज। झारखंड में ब्लैक फंगस के कुल एक सौ बासठ मरीज हैं। राज्य में ब्लैक फंगस से अब तक तीस लोगों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार झारखंड में कोविड नाइन्टीन के इकतीस जुलाई तक कुल दो सौ साठ सक्रिय मामले हैं। झारखंड में बत्तीस नए केस मिले हैं, जो रांची से छः, पूर्वी सिंहभूम से तीन, बोकारो से सात, धनबाद से एक, रामगढ़ से चार, कोडरमा से दो, गुमला से एक, लातेहार से एक, गढ़वा से तीन, चतरा से एक, साहिबगंज से दो, दुमका से एक मिले हैं। झारखंड में उनतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ साठ है, वहीं कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ अट्ठाईस है। भारत में इकतालीस हज़ार चार सौ पंचानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख दो हज़ार आठ सौ चौरासी है। मनरेगा का उद्देश्य लोगों को आत्मनिर्भर बनाना। मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने शुक्रवार को कारा प्रखंड के गोनी ग्राम का दौरा किया। मौके पर उप विकास आयुक्त, अनुमंडल पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी सहित प्रखंड स्तर के अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। मौके पर जेएसएलपीएस की दीदियों द्वारा सांस्कृतिक रूप से स्वागत किया गया। उन्होंने ग्रामीणों का उत्साहवर्धन करने के लक्ष्य को साझा करने के लिए जेएसएलपीएस की उत्प्रेरक दीदियों से बातचीत की। मौके पर मनरेगा आयुक्त ने ग्रामीणों को संबोधित करते हुए कहा कि हमें योजनाओं का सफल क्रियान्वयन सुनिश्चित करना है, जिससे हर व्यक्ति स्वावलंबी हो सके।
स्कूलों में पढ़ाया जाए डायन कुप्रथा से जागरूक करने का पाठ। ग्रामीण विकास विभाग के सचिव मनीष रंजन ने कहा कि झारखंड को डायन हत्या एवं डायन कुप्रथा से मुक्त करने के लिए Jharkhand state livelihood promotion society की ओर से चलाई जा रही गरिमा परियोजना काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान कर रही है। उन्होंने कहा कि राज्य के स्कूलों में कक्षा एक से आठ के बच्चों के पाठ्यक्रम में इस कुप्रथा से जागरूक करने के लिए एक अध्याय जोड़ना काफ़ी सहायक होगा। रंजन शुक्रवार को गरिमा परियोजना के प्रथम राज्य स्तरीय संयुक्त समीक्षा बैठक में उपस्थित एवं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़े विभिन्न विभाग के पदाधिकारियों को संबोधित कर रहे थे। झारखंड में महाधिवक्ता के जूनियर एडवोकेट के साथ मारपीट। रांची में अधिवक्ता मनोज झा की हत्या के बाद झारखंड के महाधिवक्ता राजीव रंजन के जूनियर अधिवक्ता दीपांकर राय के साथ मारपीट हुई है। पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार भी किया है। अधिवक्ता की हत्या का विरोध, चाईबासा में मौन जुलूस। रांची के अधिवक्ता मनोज झा की हत्या के विरोध में पश्चिमी सिंहभूम जिला बार एसोसिएशन के अधिवक्ताओं ने शुक्रवार को काला बिला लगाकर मौन जुलूस निकाला। इसके बाद उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा। जुलूस बार एसोसिएशन ने निकालकर जैन मार्केट चौक, सदर थाना चौक, पोस्ट ऑफिस चौक होते हुए पुनः बार एसोसिएशन परिसर में पहुंचकर समाप्त हो गया। इसके बाद उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा गया। आरोपी विधायक दोषी पाए गए तो चुनाव लड़ने से होंगे वंचित। झारखंड में झामुमो कांग्रेस और राजद की गठबंधन वाली सरकार को गिराने की साजिश में 22 जुलाई 2021 को रांची के कोतवाली थाना में कांग्रेस विधायक जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह ने प्राथमिकी दर्ज कराई थी। इसके तहत कोतवाली थाना कांड संख्या एक सौ उनसठ दो हज़ार इक्कीस में धारा चार सौ उन्नीस, चार सौ बीस, एक सौ चौबीस ए एक्ट लगाए गए हैं। बता दें, इस संबंध में वरिष्ठ क्रिमिनल एडवोकेट विश्वजीत मुखर्जी कहते हैं कि प्राथमिकी धाराओं के आधार पर यदि सजा होती है तो आरोपी विधायक चुनाव लड़ने से वंचित हो जाएंगे। रक्षाबंधन का त्यौहार 22 अगस्त को। भाई बहन के प्रेम का त्यौहार रक्षाबंधन आगामी 22 अगस्त को मनाया जाएगा। इस बार इस पर्व पर दो विशेष संयोग बन रहे हैं। बता दें, हिंदू पंचांग के अनुसार श्रावण मास की पूर्णिमा को यह पर्व मनाया जाता है। इसमें बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधकर रक्षा का कवच लेती है। बता दें, आरती उतार और तिलक लगाकर भाइयों के सुख, समृद्धि और लंबी आयु की कामना करती हैं। जज हत्या का मामला, डीजीपी से सात दिनों में मांगी जांच रिपोर्ट। झारखंड के धनबाद के जज उत्तम आनंद हत्याकांड मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए झारखंड के मुख्य सचिव और डीजीपी को एक सप्ताह में जांच की स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने का निर्देश दिया है। हालांकि शीर्ष कोर्ट ने यह स्पष्ट किया है कि झारखंड हाई कोर्ट में चल रहे इस मामले में उसका कोई हस्तक्षेप नहीं रहेगा। बता दें कि बीते दिनों धनबाद में मॉर्निंग वॉक पर निकले धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद को पीछे से आ रहे ऑटो ने जानबूझकर धक्का मार दिया, जिससे उनकी मौत हो गई।
आरपीएफ ने उन्नीस लड़कियों और चार लड़कों को किया रेस्क्यू। आरपीएफ की टीम को मुरी स्टेशन पर बड़ी सफलता मिली है। मुरी आरपीएफ निरीक्षक प्रभारी के नेतृत्व में अधिकारियों एवं जवानों सहित टीम मेरी सहेली द्वारा मुरी स्टेशन का औचक निरीक्षण किया गया। इस दौरान गाड़ी संख्या रांची एलटीटी स्पेशल एक्सप्रेस के इंतजार में बैठे उन्नीस लड़कियों एवं चार लड़कों को नाबालिग होने के संदेह पर पूछताछ की गई। पूछताछ में पता चला कि तीर्थराम बेदिया, पिता रामचंद्र बेदिया अपने साथ सभी उन्नीस लड़कियों और चार लड़कों को काम दिलाने के लिए मुंबई होते हुए गोवा ले जा रहे थे। राज्यपाल से मिले जेपीएससी अध्यक्ष। राज्यपाल रमेश बैस से झारखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अमिताभ चौधरी ने राजभवन में शिष्टाचार भेंट की। इसके साथ ही केंद्रीय विश्वविद्यालय रांची के नवनियुक्त कुलपति प्रोफेसर के वी दास ने भी शिष्टाचार भेंट की। दूसरी ओर राज्यपाल सह झारखंड के विश्वविद्यालय के कुलाधिपति रमेश बैस से झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर पी के मिश्रा ने राजभवन में भेंट की और शैक्षणिक एवं प्रशासनिक गतिविधियों की जानकारी दी। झारखंड में गुणवत्ता युक्त बीज उत्पादन 40 गुना बढ़ा। राज्य में उन्नत बीजों के उत्पादन में पिछले पंद्रह वर्षों में 40 गुना वृद्धि हुई है। परिणाम स्वरूप राज्य खाद्यान्न उत्पादन के मामले में आत्मनिर्भर हो गया। वर्ष 2005 में राज्य में कुल बीज उत्पादन लगभग 1500 क्विंटल था, जो 550 बीज ग्रामों की स्थापना के साथ 2016-17 में बढ़कर एक लाख टन से अधिक हो गया। बता दें, कोरोना काल के पूर्व यह ट्रेड जारी रहा। शुक्रवार को बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के बीज परिषद की अठारहवीं बैठक में यह रिपोर्ट प्रस्तुत की गई। साथ ही 2021-22 के लिए बीज उत्पादन का लक्ष्य भी तय किया गया। गैंग रेप और छेड़खानी के दो आरोपी धनबाद जेल से फरार। गैंग रेप और छेड़खानी जैसे संगीन आरोप में धनबाद जेल में बंद दो आरोपी फरार हो गए हैं। बता दें, जेल की सुरक्षा को धाता बताते हुए गुरुवार की रात से शुक्रवार की सुबह के बीच दोनों जेल से भागे। सुरक्षा में चूक को गंभीरता से लेते हुए जेल आईजी मनोज कुमार ने जेलर रामाशंकर प्रसाद को निलंबित कर दिया है। वहीं रात्रि ड्यूटी में तैनात सिपाही मनोज मुर्मू सहित एक अन्य गार्ड को भी सस्पेंड किया गया है। दिव्यांगों का बनेगा यूनिक आईडी कार्ड। दिव्यांगों की सहूलियत के लिए यूनिक दिव्यांगता आईडी कार्ड बनाया जाएगा। बता दें, दिव्यांगजन जिनका दिव्यांगता प्रमाण पत्र निर्गत है उनका यूडीआईडी कार्ड बनाया जाना है। यह कार्ड भारत सरकार के दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग की ओर से बनाया जाएगा। बता दें, शुक्रवार को डीडीसी विशाल सागर ने वर्चुअल माध्यम से बैठक कर संबंधित पदाधिकारियों को निर्देश दिया। धन्यवाद।